Kharge ji.
Madam speaker, एक हम सभी लोग भारत के लोकतंत्र में विश्वास रखते हैं और हमारा देश तो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और हम गर्व के साथ बात करते हैं कि हमारी लोकतंत्र संविधान के तहत चल रही है और सभी को बोलने का अधिकार है, लिखने का अधिकार है और भाषण करने का भी अधिकार है। आर्टिकल उन्नीस में ये स्पष्ट किया गया है कि भारतीय संविधान में freedom of speech and expression का मूलभूत अधिकार दिया गया है।
प्लीज प्लीज हाँ
ठीक है, आके हमारे पास पूछो, कर्नाटक में उत्तर देंगे उसका।
जी बोलिए।
तो लेकिन ये बहुत दुख की बात है, इस सरकार के पिछले कुछ वर्ष में मीडिया पर पाबंदी लगाने की कई किस्से हो चुके हैं।
हम्म हम्म हम्म
खासकर जब भी मीडिया ने सरकार के विचार के खिलाफ या रियलिटी चेक ऐसी जो चीजें वो मीडिया में आती है, तब उसको डराने का, धमकाने का, उनका मुंह बंद करने का काम हो रहा है।
हम्म
मैं एक ही उदाहरण आपको दूंगा मैडम। दो दिन पहले ही abp news के दो ऊंचे स्तर के कर्मचारियों को इस्तीफा देने के लिए कहा गया।
हम्म
उसमें ए मिलिंद खांडेकर, जो कि उस न्यूज चैनल के मैनेजिंग एडिटर चौदह साल से उस चैनल के साथ काम कर रहे थे और उसी के साथ जो एंकर्स, दो एंकर्स वो भी काम कर रहे थे।
उसको हम क्या करें, वो तो प्राइवेट। हम्म जी
उनकी एक ही गलती ये थी कि जो प्राइम मिनिस्टर मन की बात में अपने विचार कहते हैं, उन विचारों को रियलिटी चेक करने के लिए छत्तीसगढ़ में एंकर ने अपने रिपोर्टर को भेजा। तब वो वहां पर नहीं नहीं वहां पर नहीं,
नहीं, जब आपको ये मालूम है क्या, आपके पास फैक्ट्स एंड फिगर्स है क्या?
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, जो एक एक महिला
वो प्राइवेट चैनल है, प्राइवेट मीटर है। जी
ए, एक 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 महिला एक महिला को जो उसकी आमदनी डबल हुई है ऐसा उन्होंने कहा था, तो उस महिला को जाके वहां के एंकर ने पूछा, रिपोर्टर ने पूछा तो ये गलत है, उन्होंने महिला कहा।
जी
और मुझे कहा गया था सरकार के तरफ से कि आपकी आमदनी डबल हो गई है क्योंकि यहाँ पर पैडी का क्रॉप हम दे रहे हैं।
ठीक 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 ठीक,
तो उसके ऊपर ये न्यूज आने के बाद इन तीनों लोगों के ऊपर ऐसा दबाव डाला गया और एबीपी चैनल पे भी दबाव डाला गया।
जी जी,
आखिरी में मैनेजमेंट को ये तय करना पड़ा, मुझे तो एबीपी चैनल चलाना है, इन एम्प्लॉइज को लेके मैं क्या करूं। तो वो तीनों एम्प्लॉइज को निकाल दिए, इनके उनकी
चलो आप
Anant Kumar ji.
मुंह बंद करने की कोशिश हो गई। और दूसरे तरफ, अरे बोलेंगे, दूसरे तरफ मैडम स्पीकर, दूसरे तरफ और एक बात हो रही है कि मैं देखता हूं सेंट्रल हॉल में भी एक सेंट्रल हॉल में भी सीनियर एम पी राज्यसभा के मेंबर है, वो खुद ही ये मीडिया को चैलेंज करते हैं, अगर हमारे विचारों पे आप नहीं चलेंगे तो नहीं, ये, ये निश्चित है हमारे विचार चलेंगे तो
बिल है ना, बिल हाँ इसमें, मगर ये हाँ प्राइवेट चैनल को यहाँ कोई हाँ ये थोड़ी कर क्या नहीं, ऐसा नहीं होता है ये। नहीं, ये ऐसी बातें, ये तो बच्चों जैसी होता है, ये नहीं होता है। नो,
parliament आपका जुरिस्डिक्शन है मैडम।
हम आपका हम आपका चैनल बंद कर देंगे, हम अपना चैनल। और उन्होंने करके दिखाया एन डी ए के ऊपर। उन्होंने उन्होंने आपको मालूम है नेशनल टी वी जो था उसको उसको भी उन्होंने चौबीस घंटे बंद करवाया था और दूसरों को भी ऐसा ही। अगर फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है तो हम कहां बात कर सकते हैं, और वो बात आप ही के सामने रख सकते हैं।
सही बात है, बिल्कुल
और ये क्यों हो रहा है रोज? अगर आप चैनल को भी बंद करना चाहते हैं, प्रेस को भी दबाना चाहते हैं, जो आपके विचारों के खिलाफ लिखना चाहते हैं उनको भी दबाना चाहते हैं, तो ये अच्छी बात नहीं है।
ठीक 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 हो गया ना खड़गे जी, हो गया ये।
इमीडिएटली मैडम, ऐसे विचार को जो ऐसे विचारधारा पे जो चल रहे हैं ये गलत है, संविधान के खिलाफ जो चल रहे हैं ये ठीक नहीं है, और फंडामेंटल राइट्स को दबाने की जो कोशिश हो रही है ये नहीं होना चाहिए।
Thank ये मनोज।
मैं आपसे विनती करता हूं।